एक उपनगर में अज्ञात। काश दिन भी रात की तरह काले होते क्योंकि मुझे लोगों के चेहरे नहीं देखने पड़ते। यह अनुकूलन करने के लिए एक पूरी नई दुनिया है। सेपिया के रूप में दिन सुस्त है। रातें काली और सफ़ेद। मैं अपने लिए एक दिन भरपेट भोजन नहीं बना सकता था और यहाँ तक कि अगर मैंने खा लिया और खा लिया तो कुछ भी उस शून्य को भरने वाला नहीं है। इसलिए उन विचारों के साथ मैंने अपने दिन की शुरुआत की क्योंकि मुझे पॉलिसी के बारे में सुनिश्चित करने के लिए मेरे चचेरे भाई का फोन आया। कॉल ने मुझे जगा दिया। सरकार इतनी सुस्त क्यों है? शायद उसके पास स्टॉक नहीं है। मैं शमशान घाट के पास उस पीएचसी में छह से सात बार अच्छी तरह जा चुका हूँ। लेकिन नहीं, आपके पास पहुँच नहीं है। पोर्टल के माध्यम से बुकिंग करने के बाद भी प्राथमिक स्वास्थ्य देखभाल केंद्र में रिसेप्शन पर एक व्यक्ति ने कहा, तुम लोगों को और क्या चाहिए? मैंने सोचा। मैं कुछ समय से बाहर नहीं निकला हूँ, इसलिए जब भी मैं लोगों के चेहरे देखता हूँ तो क्लॉस्ट्रोफोबिक लगता है। ओ, आप कैसे हैं? अब आपकी तबीयत ठीक है, मेरी पड़ोसन आंटी ने कहा। हाँ आंटी सब कुछ अच्छा है, मैंने जवाब दिया क्योंकि वह पिछले कुछ दिनों से मेरे बुखार के बारे में जानती थी। ब्लॉगिंग, शतरंज खेलना, कॉफ़ी पीना, खाना पीना एक लूप पर था। क्या मैं इस लौकिक विसंगति में हमेशा के लिए डाल रहा हूँ क्योंकि यह कुछ मायनों में अभिशाप और कुछ में आशीर्वाद जैसा लगता है। मेरी परेशानी और भी बढ़ जाती है। मेरे पास काम चलाने या सब्जी खरीदने के लिए बाहर जाने के लिए वाहन भी नहीं है। मम्मा, मुझे मेरी बाइक का नंबर दे दो। मैं दुकान तक पैदल नहीं जाना चाहता टिल्ड। जब मैं तुम्हारे दोनों पैर तोड़ दूँगा, तब तुम्हें उनकी कीमत का पता चलेगा। तब मैं देखूँगा कि तुम कैसे नहीं चलोगे। मेरी माँ चिल्लाया, तुम क्या बनना चाहते हो? अपने आप को देखो। अपने आप को आईने में देखो टिल्ड, तुम एक पिल्ला की तरह ही बड़े हो गए हो। अब जाओ और मुझे यह सूची ले आओ। उसने फिर मुझे कुछ नाश्ता और कॉफ़ी दी क्योंकि मैं रात में लगभग तीन दशमलव शून्य बजे तक ब्लॉगिंग कर रहा था। फिर मैंने चाय पी और फिर ढाई बजे के बाद कट्टन चाय पी। माँ की पसंदीदा चाय। मैं उत्साह, रोमांच, काम, कुछ हँसी के साथ एक सार्थक दिन की प्रतीक्षा कर रहा हूँ और कुछ ही लोग हैं जो मुझे वहाँ ले जाने के लिए पर्याप्त है। मेरी प्यारी छोटी भतीजी, मेरी चाची और मेरी खुद की कंपनी। मुझे लगता है कि आराम का दौर खत्म हो गया है और एक हफ्ते में मुझे काम पर वापस जाना होगा। अब जाओ और तीस मिनट के लिए टहल लो, मेरी माँ ने कहा। परिवार के कई लोगों के मरने की खबर हमें मिल रही थी। माँ, क्या हम कुछ नहीं कर सकते? देखो लोग कैसे मर रहे हैं, मैं रोया। कभी कभी चीजें हमारे हाथ से बाहर हो जाती हैं। हम केवल अपना ख्याल रख सकते हैं और प्रार्थना करते हैं कि हमारे प्रियजनों को कुछ न हो। अपने आप को मारना बंद करो और सो जाओ, मेरी माँ ने कहा।
जब जीवन में उछाल आए तो बेहतर होगा कि सामाजिक दूरी बनाए रखें। इसलिए मैं मास्क के साथ बेहतर हूँ। अलविदा डायरी।